अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से 10 मिनट Bread Snack की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। ये आप इसको आराम से इवनिंग टी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि एक तो बनता बहुत जल्दी है और ये बच्चों बड़ों और सभी को पसंद आएगा और चाहें तो अपने गेस्ट के सामने भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का आलू, उसको मैंने बॉईल करके मैश कर लिया था, वो ऐड कर देंगे एक बाउल के अंदर। और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बॉयल चिकन आधा कप के बराबर। आप लोग लेफ़्ट ओवर चिकन या फिर मीट कोई भी फॉर्म में आप लोग ऐड कर सकते हैं, लेफ़्ट ओवर भी ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हम प्याज ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून के बराबर। शिमला मिर्च ऐड करेंगे फोर टेबल स्पून। चीज़ ऐड करेंगे वन फोर्थ कप के बराबर। कोई भी चीज़ ले लीजिएगा जो आपको पसंद हो। मैं चेडर और मोज़रेला मिक्स करके यूज़ कर रही हूँ। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून के बराबर। ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी मेयोनीज़ फोर टेबल स्पून के बराबर। और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है, यकजान हो जाएंगे अच्छे से। और स्पाइस लेवल आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख सकते हैं। वैसे ये बहुत मीडियम फ्लेवर के ही बनेंगे, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होंगे और बहुत ज़्यादा ब्लेंड भी नहीं होंगे। लेकिन फिर भी अगर आपको ज़्यादा लगता है स्पाइसी है तो फिर आप इसमें कम भी मिर्च ऐड कर सकते हैं अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा इसको एंजॉय करेंगे, बहुत अच्छे और बहुत मज़ेदार बन के तैयार होते हैं ये। तो देखिए रेडी हो गया है। अब ये बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे कुछ स्लाइसेस। तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे, जो हमने मिक्सचर बनाया था इसको हम स्प्रेड कर लेंगे, लेकिन थोड़ा सा थिक स्प्रेड कीजिएगा। तकरीबन टू टेबल स्पून के बराबर मैंने मिक्सचर लिया था और उसके ऊपर मैंने स्प्रेड कर लिया थोड़ा सा थिक। और ये जो स्लाइस है मेरे पास ये मीडियम साइज़ का है, ये देखिए इस तरह से हो जाएगा ये। फिर हमने क्या करना है, इसके चार पीस कर लेने हैं, क्योंकि इतना बड़ा आप बनाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। स्नैक थोड़े छोटे साइज़ के हों तभी ज़्यादा अच्छे लगते हैं दिखने में। तो देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है। अब मैं तमाम स्लाइसेस को इसी तरह से प्रिपेयर कर लूँगी।
उसके बाद हम ले लेंगे दो अदद अंडे, उसको हमने अच्छी तरीके से फेंट लेना है। और उसको फेंटने के बाद ये जो स्लाइस है हमारे पास, इसको हम इसके अंदर डिप करेंगे अच्छी तरीके से। और उसके बाद हमने इसको कोट करने के बाद इसको फ्राई करना है। शैलो फ्राई करेंगे इसको हम। तो देखिए इसको हम फ्राई करने के लिए रख देंगे। और जब एक तरफ कलर आ जाएगा तो आपने इसको टर्न कर देना है, दूसरी तरफ से फ्राई कर लेना है। और दूसरी तरफ जब कलर आ जाएगा तो बस इसको हम निकाल लेंगे। चंद मिनटों में बन के तैयार हो जाते हैं और ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो इसको चाय पे ज़रूर बनाइएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ इसका लुक, ये देखिए। और चीज़ और चिकन का फ्लेवर इसके अंदर बहुत अच्छा आता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा और इसको बनाएं तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।